ट्राइब करें मेरे यूटूब चैनल सेवेशिंग को और प्रेस करें बेल आइकन को सारे लेटेस यूसफुल अपडेट सबसे पहले जानने के लिए हेलो फ्रेंड्स फेलकम टू मार यूटूब चैनल सेवेशिंग फ्रेंट्स आज की इस वीडियो में मैं बात करने जा रही हूँ होममेट ग्रीन टी की मदद से गयब करे पेट और कमर की चरबी पेट और कमर की चरबी या बढ़ते हुए बजन से आज कल हर कोई परिशान दिखाई देता है खास तोर पे औरते इस परिशानी से जूचती है क्योंकि बच्चे के जर्म के बाद औरतों का काफी बजन बढ़ जाता है और इसे कम करने के लिए मार्केट से कई तरह की दवाईयों का सेवन भी करती है जिन से ना तो कोई फरक पड़ता है और शरी पर इनका साइड इफेक्ट भी काफी हो जाता है यदि आप भी अपने बजन को लेकर परिशान हैं तो इन में होन मेट ग्रीन के टी का इस्तमाल करके अपने पेट और कमर की चरभी को कम कर सकते हैं इन में सबसे पहले आजाता है पुदीना पुदीने के पत्ते को गरम पानी में 10 मिट तक उबाले और फिर गुन-गुना रहने पर गुट-गुट करके पिए पुदीने में मेथायल होता है जो फेट सेल्स को कम करने में काफी मदद करता है फिर आजाता है दाल चिनी डाल चीनी में polyphenols पाए जाते हैं जो कैलरी बन करने में काफी मददकार साबित होते हैं इसकी चाए बनाने के लिए गरम पानी में डाल चीनी का पाउडर, चाए की पत्ती और दो डाल कर 5 मेंटर को बाले फिर छान कर इसको पीले फिर आजाता है जीरा एक चमस जीरे को गरम पानी में डालकर आदे गंटे के लिए धककर रखे और इसमें शहर्थ या नीबुकारिस मिला कर गुनगुना करके पीले फिर आजाता है काली मेच काली मेच और अद्रक को गरम पानी में 5 मेंटर को बाले और छान कर थोड़ा सा गुनगुना रहने पर शहद मिला कर पिए इसमें मजूद पाइपेरियन फैट्स बन करने में मदद करता है फिर आजाता है अदरक उबलते हुए पानी में अदरक कर टुकडा और तुलसी की पतियां पांच मेर तक उबाले और छान कर इनका सेवन करें इससे बहुती जल्दी फैट बन हो जाएगा तो फ्रेंड्स आप इनकी ग्रीन टी में से कोई भी ग्रीन टी चुन कर तीन मेहने तक इनका सेवन करें आपको इनका फरक जरूर नज़र आएगा तो friends उमेद करती हूँ मेरी ये information आपको पसंद आई होगी पसंद आने पर इससे like और share करे और मुझे comment भी करे Thank you friends